जय माता दी दोस्तों, आप सभी के ऊपर बजरंग बली की कृपा और मां का आशीर्वाद सदैव बना रहे। गुप्त नवरात्र का समय मां भगवती की आराधना के लिए उनके 10 सिद्ध स्वरूपों 10 महाविद्याओं की साधना के लिए सर्वश्रेष्ठ समय है। वर्ष में आने वाले 4 नवरात्रों में 2 प्रकट और 2 गुप्त नवरात्र होते हैं। प्रकट नवरात्रों में जहां मां दुर्गा के 9 स्वरूपों की पूजा होती है, वही गुप्त नवरात्रों में मां दुर्गा के 9 स्वरूपों की पूजा के साथ साथ 10 महाविद्याओं की साधना पूजन होता है। तो आज इस वीडियो में हम जानेंगे सन 2023 में आषाढ़ गुप्त नवरात्र कलश स्थापना का शुभ मुहूर्त क्या है, 10 महाविद्याओं की पूजा का क्रम क्या होगा, पारण की तिथि क्या होगी। साथ ही हम जानेंगे 10 महाविद्याओं की उत्पत्ति के बारे में। इस वर्ष सन 2023 में आषाढ़ गुप्त नवरात्र सोमवार 19 जून से प्रारंभ हो रहे हैं, जो 27 जून मंगलवार तक रहेंगे। प्रतिपदा तिथि की शुरुआत 18 जून 2023 सुबह दस बजकर छह मिनट से है और 19 जून 2023 ग्यारह बजकर पच्चीस मिनट तक रहेगा। कलश स्थापना का शुभ मुहूर्त 19 जून सुबह पांच बजकर तेईस मिनट से सात बजकर सत्ताईस मिनट तक है। अभिजीत मुहूर्त 19 जून सुबह ग्यारह बजकर पचपन मिनट से बारह बजकर पचास मिनट तक है। व्रत का पारण 28 जून 2023 बुधवार को है और पारण का समय 28 जून सुबह पांच बजकर छब्बीस मिनट के बाद है। दुर्गाष्टमी 26 जून को है, जो सोमवार का दिन है, और दुर्गा नवमी 27 जून 2023 मंगलवार को पड़ रही है। गुप्त नवरात्रों में 10 महाविद्याओं की साधना सर्वोच्च कोटि की साधना मानी गई है। इनकी उपासना से सिद्धियों के द्वार खुलते हैं और सभी मनोरथों की पूर्ति होती है। गुप्त नवरात्रों का समय 10 महाविद्याओं की साधना के लिए सर्वश्रेष्ठ समय माना जाता है, जब इन सभी सिद्ध विद्याओं की ऊर्जा पूरे ब्रह्मांड में व्याप्त होती है और सच्चे हृदय से की गई इनकी पूजा, इनकी साधना सफल होती है। तो अब जानते हैं संक्षेप में इन 10 महाविद्याओं की उत्पत्ति की रोचक कथा और उसके बाद जानेंगे इन आषाढ़ गुप्त नवरात्रों में इन 10 महाविद्याओं की पूजा का काम। पौराणिक कथाओं के अनुसार एक बार दक्ष प्रजापति ने एक विशाल यज्ञ का आयोजन करवाया, जिसमें महादेव और सती को छोड़कर सभी को आमंत्रण भेजा गया। जब सती को यह पता चला कि उनके पिता दक्ष प्रजापति ने एक विशाल यज्ञ का आयोजन करवाया है, तो वहां जाने की जिद करने लगी। महादेव ने उन्हें समझाया कि बिना आमंत्रण के वहां जाना ठीक नहीं है, लेकिन सती मानी नहीं और अपनी जिद पर अड़ी रही। लेकिन महादेव नहीं चाहते थे कि बिना आमंत्रण के सती वहां जाएं, इसीलिए वो मना करते रहे। महादेव के बार बार मना करने से मां सती अत्यंत क्रोधित हो गई और उनका शरीर काला पड़ने लगा। यह देखकर विवाद टालने के लिए भगवान शिव वहां से उठकर जाने लगे तो मां सती ने दसों दिशाओं में अपने 10 स्वरूपों को प्रकट किया, जिसे देखकर भोलेनाथ विस्मित हो गए। तब उन्होंने मां सती से पूछा कि ये 10 स्वरूप कौन है। तब मां सती ने कहा कि आपके समक्ष जो कृष्ण वर्ण में स्थित है वो मां काली है, ऊपर नीलवर्णा मातारा है, पश्चिम में कटे सिर वाली मोक्ष देने वाली श्यामवर्ण छिन्नमस्ता है, बाईं तरफ भोगदा त्रिभुवनेश्वरी है, पीछे ब्रह्मास्त्र और इस विद्या से शत्रु का मर्दन करने वाली बगलामुखी माता है। अग्निकोण में विधवा रूप में मां धूमावती, नैऋत्य कोण में सिद्ध विद्या मोक्ष को प्रदान करने वाली मां भुवनेश्वरी है, वायव्य कोण में मोहिनी विद्या वाली मां मातंगी है।
ईशान कोण में सिद्ध विद्या मोक्षदायिनी मां सोक्षी है और सामने मंगला दात्री भैरवी के रूप में मैं स्वयं उपस्थित हूं। उन्होंने कहा कि इन महाविद्याओं की पूजा से धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष की प्राप्ति होती है। इन्हीं की कृपा से षटकर्मों की सिद्धि होती है और अभीष्ट की प्राप्ति होती है। शिव जी के निवेदन करने पर ये सभी देवियां महाकाली में समाहित हो गई। तो इस प्रकार से इन दस महाविद्याओं की उत्पत्ति हुई। अब जानते हैं इन आषाढ़ गुप्त नवरात्रों में इन दस महाविद्याओं की पूजा का क्रम क्या रहेगा। तो प्रथम महाविद्या मां काली की साधना, उनकी पूजा गुप्त नवरात्रों के प्रथम दिन होती है। यह प्रथम आदित्य है। समस्त कामनाओं की पूर्ति के लिए इनकी साधना की जाती है। शत्रु मुक्ति, मुकदमे में विजय या किसी भी वाद विवाद में विजय के लिए इनकी साधना की जाती। ये मोक्ष प्रदान करती है और हर प्रकार का अभय अपने भक्तों को प्रदान करती है। दूसरी महाविद्या, इनकी पूजा दूसरे दिन होती है। गुप्त नवरात्रों में ये मां तारा देवी है, जो मां काली का ही एक स्वरूप है। उनका नील वर्ण स्वरूप है, पराक्रम और तेज प्रदान करने वाली देवी हैं। ज्ञान, विज्ञान, सुख संपदा प्रदान करती हैं। वाक सिद्धि प्रदान करती हैं, इसीलिए इन्हें नील सरस्वती भी कहा जाता है। तीसरी महाविद्या मां त्रिपुर सुंदरी है, मोक्ष प्रदान करने वाली देवी हैं। इनका दूसरा नाम सोशी और श्रीविद्या है। इनकी साधना वाणी की मधुरता, शरीर की सुंदरता, वशीकरण के लिए की जाती है। इसके अलावा धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष ये प्रदान करती है। चौथी महाविद्या भुवनेश्वरी देवी है। गुप्त नवरात्रों की चतुर्थी दिवस इनकी पूजा आराधना होती है। सिद्धि प्रदान करने वाली देवी हैं, यश, वैभव, शक्ति और सुख प्रदान करने वाली देवी हैं। भुवनेश्वरी अर्थात संपूर्ण संसार के ऐश्वर्य को प्रदान करती है, क्योंकि पूरे संसार के ऐश्वर्य की ये स्वामिनी है। साथ ही ये ज्ञान और वैराग्य की ये देवी है। पांचवी महाविद्या मां छिन्नमस्ता देवी है। पांचवें दिन इनकी पूजा आराधना होती है। ये भौतिक सुख साधनों को प्रदान करने वाली हैं, पराक्रम को प्रदान करने वाली देवी हैं, शक्ति को प्रदान करती है और विशेषकर संतान प्राप्ति और दरिद्रता के नाश के लिए इनकी पूजा साधना की जाती है। छठवीं महाविद्या मां त्रिपुर भैरवी है। ब्रह्म पुराण में इन्हें गुप्त योगिनियों की अधिष्ठात्री देवी बताया गया है। नाना प्रकार की सुख समृद्धि के लिए, इंद्रियों पर विजय के लिए और सर्वोन्नति के लिए इनकी साधना की जाती है। सातवीं महाविद्या मां धूमावती हैं, जो ज्ञान और वैराग्य की देवी है। इनकी आराधना शत्रु नाश के लिए और वैराग्य प्राप्ति के लिए की जाती है। सांसारिक सौंदर्य के प्रति विरक्ति प्रदान करती हैं, अर्थात उन संसारिक सौंदर्य के प्रति विरक्ति का प्रतीक है, इसीलिए जो इनकी वेशभूषा है वो विधवा जैसी है। आठवीं महाविद्या मां बगलामुखी है। शत्रु मुक्ति के लिए इनकी साधना सर्वश्रेष्ठ है। हर प्रकार के भय से मुक्ति के लिए, आत्मबल के लिए, सफलता के लिए इनकी साधना की जाती है। इनको पीताम्बरा या पीताम्बरी देवी भी कहा जाता है। नवी महाविद्या मां मातंगी है, शिव की महाशक्ति ये ज्ञान प्रदान करने वाली है।
इन्हें तांत्रिकों की सरस्वती कहा जाता है। इनकी साधना से सेवा की सिद्धि, शास्त्र ज्ञान और समस्त वेद वेदांत का ज्ञान प्राप्त होता है। दसवीं महाविद्या मां कमला है। इनकी पूजा से समस्त भौतिक सुखों की प्राप्ति होती है। धन, धान्य, ऐश्वर्य और वैभव की प्राप्ति होती है। तो दोस्तों, ये था दस महाविद्याओं की पूजा का क्रम जो आपको इन गुप्त नवरात्रों में करना है। कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। जय श्री कृष्ण, राधे राधे।